हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अभी टाइम हो रहा है अराउंड इलेवन ओ क्लॉक और कल की वीडियो में हमारा डिस्कशन का पार्ट था कि मार्केट में फेक ब्रेकआउट है अपसाइड को, और यहाँ पे अगर कल फ्लैट ओपन होती है मार्केट तो डाउन साइड के लिए पॉसिबल है ये लेवल हमारा 19,346 तक का। यहाँ पे क्लू छोड़ के गई है मार्केट। मार्केट ओपन होती है देन स्ट्रेट इस लेवल को फिल करती है, फिर अपसाइड के लिए रिवर्स हो रही है। सेम हमारा बैंक निफ्टी में था डिस्कशन का पार्ट, फेक ब्रेकआउट है, डाउन साइड में मार्केट इस लेवल तक टेस्ट करने के लिए आ सकती है। मार्केट यहां पे आई, अगर मार्केट आज 650 के ऊपर क्लोज होती है तब इसके अपसाइड के चांसेस बनते हैं एटलीस्ट 43,800 तक के, जो हमारा डिस्कशन का पार्ट था पहले भी। आपको ऐसे एनालिसिस कहीं और पे मिले तो मेरे को बताना, मैं भी उसको फॉलो करूंगा। नहीं तो आप लोगों का क्या फर्ज बनता है, लाइक करना, कमेंट करना। थ्री एंड हाफ मंथ से कंटिन्यू ये हो रहा है, एक दिन पहले डिस्कशन होता है, नेक्स्ट डे मार्केट वो बिहेव करती है। आप सबको कमेंट करके बताना है जितने पुराने लोग हैं। देखो आप स्टडी कर रहे हो, अपनी ईगो को साइड में रख के पढ़ने पे फोकस करो। आपको एक साल के अंदर अंदर इंडिपेंडेंट ट्रेडर आप बन जाओगे, क्योंकि मैं प्रैक्टिकल चीजें बातें करता हूं जो मार्केट नेक्स्ट डे होने वाली है और करने वाली होती है। fin nifty की बात कर लेते हैं। fin nifty रह गया ना। fin nifty में क्या कहा था? fin nifty में अगर मार्केट का जो बिहेवियर है ये क्या बता रहा है, मार्केट में पेन है, फॉल आने के एक्सपेक्टेशन है, डाउन साइड के लिए रहेगा। अगर fin nifty 19,515 के नीचे है तब इसमें अच्छा खासा फॉल आएगा। मार्केट ओपन हुई, डाउन साइड को फॉल किया और फॉल करने के बाद में अभी डाउन साइड में ट्रेड कर रही है। अब ये क्या बोल रहा है कि यहां से प्राइस एक्शन बना के एटलीस्ट मैं इस लेवल तक आऊंगा 19,400 के आसपास। यहां तक मार्केट डिप लगा सकती है, लगाएगी। वेट करते हैं कब आती है। उसके बाद में अब आपको क्या दिखा रहा है ये, यहां से अपसाइड में जीरो हीरो जो बनेगा आज, जिसको आप जीरो हीरो बोलते हो, हम लोग नहीं करते हैं, वो जीरो हीरो कहां बनेगा? अपसाइड के लिए बहुत भयंकर रैली 19,586 से लेके 600 के आसपास तक अपसाइड का मूव मार्केट दिखाएगी। ये मार्केट बोलती है, बात करती है, इस लेवल पे एनालिसिस सीखने हैं, ये आपको दिखेगा। ग्यारह बज के तेरह मिनट हो रहे हैं, मूव आएगा। नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में हम ट्रेड करते हैं, हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं होता है जीरो हीरो में, बट जब हमें मूव क्लियर है नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में ट्रेड लेके अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हैं, हमें क्या दिक्कत है। मिलते हैं साढ़े तीन बजे के बाद।